Joe Biden America के प्रेसिडेंट चुन लिए गए हैं और वो अमेरिका के 46 प्रेसिडेंट बनने वाले हैं। इस इलेक्शन में Joe Biden ने अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को हराया है और वो अमेरिका के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं। वो इस वक्त 77 ईयर्स के हैं। इस वीडियो में हम आपको Joe Biden के बारे में बताएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। Joe Biden का पूरा नाम है जोसेफ रॉबिनेट बाइडेन जूनियर। इनका जन्म 1948 में पेनिसिल्वेनिया राज्य के स्क्रैंटन में हुआ था। वह जब तेरह साल के थे तब उनकी फैमिली डेलावेयर चली गई थी। Joe Biden के पिता Joe Biden सीनियर एक सेल्समैन थे और इनकी मां का नाम था कैथरीन फिनेगन। Joe Biden अपने पेरेंट्स को क्रेडिट देते हुए कहते हैं कि उन्होंने ही मुझे टफ बनने की, मेहनत करने की और दृढ़ रहने की शिक्षा दी। बाइडेन ने सेंट हेलेना स्कूल में दाखिला लिया और फिर उन्हें प्रतिष्ठित आर्कमेयर एकेडमी में एडमिशन मिल गया। बाइडेन स्कूल विंडोज साफ करने और गार्डन की निराई करने का काम किया करते थे ताकि उनकी फैमिली उनका ट्यूशन फीस अफोर्ड कर सके। बाइडेन ने यूनिवर्सिटी ऑफ डेलावेयर में दाखिला लिया, जहां उन्होंने हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस की पढ़ाई की और फुटबॉल खेलने में अपना समय बिताया। यहीं से उनकी दिलचस्पी पॉलिटिक्स में हुई। इसके बाद बाइडेन ने अपना ग्रेजुएशन पूरा करने के बाद साइराक्यूज यूनिवर्सिटी लॉ स्कूल में दाखिला लिया। 1966 में बाइडेन ने उसी यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट नीला हंटर से शादी कर ली, जिनसे उन्हें पहली नज़र में ही प्यार हो गया था। लॉ स्कूल से 1968 में ग्रेजुएट होने के बाद बाइडेन विलिमिंगटन डेलावेयर चले गए। Joe Biden ने राजनीति में आने से पहले कुछ समय तक एक वकील के रूप में काम किया। 1971 में बाइडेन ने खुद का लॉ फर्म स्टार्ट किया था। बाइडेन इतिहास में पांचवें सबसे कम उम्र के अमेरिकी सीनेटर रहे हैं और डेलावेयर के सीनेटर के रूप में सबसे लंबे समय तक काम कर चुके हैं। बाइडेन 1972 में डेलावेयर डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से सीनेट के लिए उम्मीदवार चुने गए थे और उन्होंने अपनी फैमिली की मदद से कैंपेन किया और वो ये इलेक्शन जीत गए और देश के इतिहास में पांचवें सबसे युवा यूएस सीनेटर के रूप में चुने गए। Joe Biden का पॉलिटिकल करियर काफ़ी लंबा रहा है। बाइडेन डेलावेयर से छः बार सीनेटर रह चुके हैं। उन्हें फॉरेन पॉलिसी के एक्सपर्ट के रूप में जाना जाता है। उन्होंने फॉरेन पॉलिसी के रूप में काफ़ी काम किया है, जैसे सोवियत यूनियन के साथ हथियारों को सीमित करने के बारे में रणनीति बनाना, बाल्कन्स में शांति और स्थिरता स्थापित करना, नाटो में भूतपूर्व सोवियत ब्लॉक नेशंस को शामिल करना और इसे एक्सपैंड करना और फर्स्ट गल्फ वॉर को अपोज करना। इन्होंने जॉर्ज बुश के इराक वॉर को हैंडल करने को लेकर उनकी खिलाफत की थी। ये तीसरी बार है जब वो प्रेसिडेंट के रेस में उतरे हों। सबसे पहले उन्होंने 1988 में प्रयास किया था, फिर उन्होंने 2008 में प्रयास किया, लेकिन दोनों ही बार उन्हें असफलता हाथ लगी। 1988 में असफल होने के बाद उन्होंने 2008 में एक बार फिर प्रयास किया था, लेकिन इनका कैंपेन फेल रहा। ओबामा ने डेमोक्रेटिक नॉमिनेशन हासिल किया और कई महीनों बाद बाइडेन को अपना साथी चुना। बाइडेन ओबामा के कार्यकाल में दो बार वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं, साल 2008 से 2016 तक। बाइडेन ओबामा के करीबी माने जाते हैं। ओबामा ने ही उन्हें 2017 में प्रेसिडेंट मेडल ऑफ फ्रीडम से नामित किया था और इसके दो साल बाद बाइडेन ने अपना कैंपेन लॉन्च किया और अब वो अमेरिका के फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए हैं।
Joe Biden के अगर भारत को लेकर रुख के बारे में बात करें तो बकौल बाइडेन अगर वो राष्ट्रपति चुनाव जीतते हैं तो भारत के सामने मौजूद खतरों से निपटने में उसके साथ खड़े रहेंगे। बाइडेन ने कहा था कि मैं पंद्रह साल पहले भी भारत के साथ ऐतिहासिक असैन्य परमाणु समझौते को मंजूरी देने की कोशिशों की अगुवाई कर रहा था। मैंने कहा था कि भारत और अमेरिका करीबी दोस्त और सहयोगी बनते हैं तो दुनिया ज़्यादा सुरक्षित हो जाएगी। उन्होंने ये भी कहा था कि दोनों देशों के बीच व्यापार बढ़ाने और जलवायु परिवर्तन जैसी वैश्विक चुनौतियों से निपटने पर वो काम करेंगे। बाइडेन का पॉलिटिकल करियर कंट्रोवर्सी से भी भरा रहा है। बाइडेन पे ब्रिटिश लेबर पार्टी के नेता के भाषण की साहित्यिक चोरी का आरोप लगा था। आपको बता दें कि बाइडेन पे सेक्सुअल हैरेसमेंट के भी आरोप लग चुके हैं। बाइडेन के सीनेट ऑफिस में काम करने वाली एक महिला ने बाइडेन के खिलाफ केस दर्ज कराया था कि बाइडेन ने उन्हें 1993 में सेक्सुअली हैरेस किया था। बाइडेन ने कमला हैरिस को व्हाइट हाउस में अपना रनिंग मेट चुना है और वो बाइडेन के समय यूएसए की वाइस प्रेसिडेंट होंगी। कमला हैरिस भारतीय मूल की हैं और वो पहली महिला हैं और साउथ एशियन हैं जो यूएसए की वाइस प्रेसिडेंट होंगी। दोस्तों, इस वीडियो को अब यहीं ख़त्म करते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें Comment Section में बताइए। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और इस चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.